Hello students, good morning, मैं हूँ आपका दोस्त अभिशीक और स्वागत थी एक बार फिर ते आप सभी का आपके अपने इस यूटूब चदल में दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे भारत के ओन आप दी बेस्ट चीपेस्ट मेडिकल कॉलेज एम्स जी हाँ All India Institute of Medical Sciences जहां से इम्स करना हर एक बच्चे का सपना होता है कहते हैं एम्स है तो ड्रीम्स है जी हाँ हर एक बच्चा जो छोटा होता है और डॉक्टर बनना चाहता है तो वो चाहता है कि वो अबीबियस करें तो सिर्फ और सिर्फ एम्स से करें क्योंकि इसके लाखों फाइदे हैं मैं आपको कुछ को एक्स्प्रेंड करूँगा आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि अगर आपको एम्स से बीबियस करना है तो आपके पास क्या फीचर होने चाहिए तो तो AIMS से MBBS करने के सबसे बड़ा फाइदा यह है ना कि आप इंडिया ही नहीं वर्ड वाइट कहीं भी जाएंगे आपको खुद बखुद रिस्पेक्ट मिलने लगेगी इतना फेमस है हमारा AIMS तो बहतरीन क्लास्रूम्स बहतरीन जो है प्रोफेसर्स की फैकल्टी और ह हमारे साथ के ऐसे बच्चे जो कि सभी टॉप रेंट होंगे तो क्यों ना हम बहतर पड़ाई कर पाएंगे जी हां कहते ना कि जैसे आपकी संगत होती आप ऐसे बन जाते हैं तो जहां पर संगत ही अच्छी हो जहांके फैकल्टी ही अच्छी हो जहांके इस्टिएंट ही अ निकलेगा प्रोफेसर्स ऐसे होते हैं जो आपको बेसिक सिखाते हैं जी हैं मेडिकल की बेसिक अगर आप सीख जाते हैं और उसके बाद आपको एक से क्रिटिकल केसिस प्रस एक से हाईलू क्वालिफाइड प्रोफेसर्स का लेक्शिर्स एक से जबर्दस्त मसीनों का पैटर और नहीं नहीं जो medical में upgression होती है उसकी information आपको time time पे मिलती रहे तो आप सूचिए कि आपको best doctor बनने से कौन रोग सकता है और आप जो भी आपको सपना है dream में है कि money, पैसा, frame वो आपको क्यों नहीं मिलेगा दोस्तों आएए बात कर लेते हैं aims के कुछ branches के बारे में आपको बता दें कि aims के total इंडिया में 15 branches है और इन 15 branches में जो हमारी top branch है one of the best medical college है वो है aims Delhi दोस्तों कुछ branches का जो list इस प्रकार से जाख में सामने है aims डेली जो कि इस्टबलिस हुआ था 1956 में और ये इस्थित है इसके लावा aims भोपाल दोस्तों 12 में स्टबलिस हुआ था ये है स्थित भोपाल मद्द प्रदेश में aims भूनेश्वर दोस्तों 12 में स्टबलिस हुआ था और ये भूनेश्वर ओडिशा में है aims जोदपूर 12 में स्टबलिस हुआ था और ये जोदपूर राजस्थान में है इसके लावा AIMS पटना जो कि 12 में स्टेवली सुआ था और ये बिहार में है और AIMS राइपूर जो कि राइपूर 36 गड़ में है और इसके बाद हमारे AIMS की कटेगरी और बढ़ जाती है जिसमें की आपके सामने AIMS गोरखपूर आता है जो कि UP में है और भी AIMS की करें ब्रांचेज हैं इसको आप गूगल करके देख सकते हैं टोटल 15 ब्रांचेज हैं आप 15 ओ ब्रांच से ही MBBS कर सकते हैं दोस्तों आईए बात कर लेते हैं कुछ अदर AIMS में कौन-कौन से कोर्सेज चलते हैं और AIMS में क्या इसकी free structure है तो दोस्तों AIMS के कोर्सेज के बात करें हम तो सबसे पिल आपको बता दें कि AIMS में लगभग सभी कोर्सेज चलते हैं चाहे वो मास्टर्स के हो चाहे वो undergraduate हो चाहे वो परा-medical के हो जी हाँ MPPS के लावा BDS, BST Nursing, BST Honors, परा-medical courses और Master's में MD, MCH, MS जितने भी courses होते हैं सभी courses आपको मिल जाते हैं Bachelor's plus Master का बेतरीन combination आपको मिलता है AIMS में और सबसे बड़ी बात का है कि इन colleges की AIMS लितनी भी branches है यहां कि fees बेहत कम है आपके pocket money जो मन्थली होती उससे भी कम आपकी fees होती है दोस्तों आई देख लेते हैं AIMS के जारबारे में क्या है fees structure दोस्तों आप देख रहे हैं कि registration fees 25 रुपए ठीक है ना और tuition fees 3550 रुपए, लबरी फिर 90 रुपए टोटल जो आपकी fees होती एजुकेशन की होती है 1628 रुपए होस्टेल, लाइट्स, इंक्लूड करने के बाद आपकी टोटल फिस होती है 428 रुपए निकि आपके एक महिने की pocket money से भी सस्था है AIMS से MBBS करने की one year की पूरी फिस दोस्तों बात करते हैं AIMS में कैसे admission मिलेगा तो दोस्तों अगर आपको चाहिए AIMS कित्रों undergraduate में MBBS जैसे courses को करना तो अगर आपको MBBS करना है या फिर आपको master's करना है तो उसके लिए आपको NEET UG plus NEET PG exam देना होता है undergraduate के लिए MBBS के लिए US exam और postgraduate MS, MD, MCS के लिए NEET PG exam और अगर आप चाहते हैं nursing exam देना या nursing course करना या parameter को करना तो इसके लिए AIMS अपना separate exam कराता है तो ऐसे बच्चे जो nursing या parameter करना चाहते हैं तो वो AIMS की site पे जाके AIMS exam कराता है उसमें participate करते हैं उनके अच्छी rank ही उनको AIMS में admission दिलवाती है तो आपको बता दें कि total number of site जो AIMS की है तो क्योंकि total 15 AIMS हैं तो इन में total संख्या जो AIMS की है वो लगभग 1200 है जबकि बात करें डेली डेली AIMS में पहले 107 site थी और अब ये increase होके 132 site होगे जी हाँ दोस्तों ये बड़ी update भी है good news भी है कि AIMS की site बढ़ चुकी है डेली AIMS में 132 site हैं जबकि जब overall आप बात करें कि total 15 branches में कितनी site हैं तो 15 branches में जो आपकी लोग लगभग 1200 site हो गई है तो अब और बच्चों को यहाँ पे MBBS मिल सकता है आपको करना कहा है अच्छा score को जो करेंगे जो top rank बच्ची होंगे उन बच्चों को ही AIMS में admission मिलेगा और जो other courses के लिए आपको AIMS के जो sites होती है उस पे जो एक्जाम दिया आता है तो आप AIMS exam के थो बेस्टी नर्सिंग प्रामेडिकल में admission ले सकती है तो AIMS के कई features इसे कि आपको best faculty, number of OBD और hospitals में, surgery session में सभी कुछ best है भारत का हर एक जो process operation में होता है या medical में होता है सारी best machine, best faculty, best instrument आपको सब मिल जाते हैं AIMS में साथ ही highly qualified professor का साथ तो जो आपको एक अच्छा doctor बनने में काफी help करती है surgery से लेकर medicine और theory से लेकर practical सब कुछ आपको अगर best सीखना है तो आपको AIMS से MBBS करने का dream बनाना ही होगा plan करना ही होगा दोस्तों बात कर लेते हैं AIMS की cut-off करती है तो दोस्तों अगर आप AIMS के MBBS की बात करें और आप MBBS करना चाहते हैं आपका dream है तो आप इतना hard work करें कि आपके neat exam में 630 plus score हो दोस्तों अब ये depend कर हो सकता है 10 number कम हो जाए क्योंकि paper किस label कर था topper की क्या marks थे इस पर depend करता है लेकिन आपको target होना चाहिए MBBS के लिए वो 630 plus होना चाहिए तभी आपको डैली AIMS मिलेगा other AIMS के लिए 10-5 number कम में भी आपको AIMS मिल सकता है दोस्तों आपसे बिस request है अगर आप चाहते हैं देश के बिस MBBS college से MBBS करना आप चाहते हैं बिस faculty के साथ में पढ़ाई करना आप चाहते हैं बिस surgeon के साथ में surgery करना तो hard work करते रहे आपको डैली AIMS मिले और आप कम फीस में MBBS करके अपने अपने माबाप के सबनों को पूरा करें दोस्तों आज इतना ही आपसे दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद प्लीज कमेंट करें कि आपकी वीडियो कैसे लगी और आप कि स्कॉलेज के बारे में information चाहते हैं आपको वीडियो प्रवाइड कराएं तो आज दोस्तों को बहुत बहुत धन्यवाद जय हिंद जय भारत वंदे मातरम